Hello friends, welcome back to my channel let's learn embroidery. आज जो हम स्टिच सीखने वाले हैं उस स्टिच का नाम है काउचिंग। CouchingStitch जो होती है, ये ये जो पूरा मोटिव बना है ये CouchingStitch से बना है। इसमें क्या रहता है कि एक धागे को हम जो जो भी हमारा डिज़ाइन है उस पर इस तरीके से लगाते रहते हैं, लिटाते रहते हैं और नीचे से दूसरे धागे से लेके उसको इस तरीके से बाइंड करते हैं। और इस स्टिच को आप कहीं पर भी आप आउटलाइन अगर आपको देनी है तो आप इस तरीके से यूज़ कर सकते हैं। बाकी जैसे ये मोटिव है, ये फ्लावर्स बने हैं, लेकिन इसमें सिर्फ आउटलाइनिंग की हुई है, हमने फिलिंग नहीं की है, तो ऐसे हम इस स्टिच का यूज़ कर सकते हैं। तो आइए देखिए इसको करते कैसे हैं। ये मैंने एक धागा है, ये पूरी लच्छी है जो embroidery के लिए हम यूज़ करते हैं। ये पूरी लच्छी मैंने ली है और इसको मैंने ये जैसे ये लाइन है इस पर मैंने इसको इस तरीके से लिटाया हुआ है। तो इसको आप ऐसे पकड़ के रखें और दूसरा धागा उसके पास से ऐसे निकाल के और इसको इस तरीके से यहाँ पर बांध देना है। फिर आगे नेक्स्ट आप जो पूरी लच्छी होती है वो ये एक धागा होता है, मैंने इसको भी डबल किया हुआ है। ये जैसे ये पूरी लच्छी है embroidery धागे की, तो मैंने इसके धागे को खोला नहीं है, स्टैंड को पूरी फ्लॉस जो है उसको ऐसे लिया हुआ है। तो कोई भी आपका डिज़ाइन है आप इस तरीके से उसको यूज़ कर सकते हैं। आप अकेला भी इसको यूज़ कर सकते हैं, ऐसे सिर्फ एक ही को आप यूज़ कर सकते हैं, डबल ना लेकर। और आप चाहें तो अगर आप कभी किसी वुलन ड्रेस पे अगर आप इस embroidery को कुछ करना चाहें तो आप इसकी जगह ऊन को भी यूज़ कर सकते हैं। ऊन भी काफ़ी साइजेस में आती है, मोटी बड़ी प्लाई की आती हैं। तो जैसे जैसे आपका डिज़ाइन है, ये स्ट्रेट लाइन है, अगर आपने इसका फ्लावर बनाना है तो आप उसको इस तरीके से ले सकते हैं।
ये हो गई हमारी CouchingStitch. हम चाहें तो इसको जैसे डोरियों से भी यूज़ कर सकते हैं, डोरी हम इस तरीके से हम यूज़ कर सकते हैं। और हम चाहें तो इसको ये ऊन से हम यूज़ कर सकते हैं। और जैसे हम कपड़ों में पाइपिंग बनाते हैं, पाइपिंग लगाते हैं, फिर डोरियाँ बनाते हैं, जैसे नेक पे हम पीछे फिटिंग के लिए डोरी बनाते हैं, हम उस डोरी को भी हम यूज़ कर सकते हैं। तो अब देखते हैं डोरी से हम कैसे यूज़ करेंगे। अभी जैसे ये हमने यहाँ से धागे से निकाला है, अंदर से निकाला है कपड़े के अंदर से, इसको हम चाहें तो हम इसको ऐसे भी यूज़ कर सकते हैं। थोड़ा गलत हो गया, सॉरी।
इस तरीके से आप इसको यूज़ कर सकते हैं। और तो ये हो गई हमारी CouchingStitch. आज की वीडियो में इतना ही। I hope आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। और इस स्टिच को लेके कोई भी आपकी अगर क्वेरी है तो प्लीज़ आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। And please do like and share and subscribe my channel. हाँ, एक चीज़ मैं और आपको दिखाती हूँ। ये आ, मैंने बनाया है CouchingStitch को लेके, और इसको काउचिंग और इसके साथ मैंने आ, ये स्ट्रेट स्टिच मिक्स की हुई है। और आप ये देख सकते हैं कि ये तो जैसे ये धागा है embroidery का, जो ये इसमें फ्लावर्स बने हैं वो एक ही धागे को लेके बने हैं ये। लेकिन जो ये पत्तियाँ हैं इसमें मैंने फिर से डबल धागा यूज़ किया, जैसे कि मैंने इसमें करके बताया था आपको। तो आप दोनों का इफ़ेक्ट देख सकते हैं कि अगर हम एक धागा ले रहे हैं, एक ही लच्छी पूरे, एक पूरा एक धागा ले रहे हैं तो क्या इफ़ेक्ट आता है, और अगर पत्तियों में हमने इसे डबल लिया तो क्या इफ़ेक्ट आ रहा है। तो अगर आपको ये डिज़ाइन पसंद आए तो आप इसका स्क्रीनशॉट लेके रख सकते हैं, आप कहीं यूज़ करना चाहें तो आप कर सकते हैं। और ये डिज़ाइन आपको कैसा लगा, ये वीडियो आपको कैसी लगी, प्लीज़ आप मुझे ज़रूर बताएं। And thanks for watching.